नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि इस प्रकार का सवाल बिना कॉपी पेन के सिर्फ एक सेकंड में हल कैसे करेंगे। आज की इस वीडियो में यही सीखने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। जैसा कि आपको पहला सवाल दिखाई दे रहा होगा, अंडर रूट में बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह plus dot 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 infinite. Same इसी प्रकार से दूसरा सवाल है, लेकिन यहाँ पे चिन्ह माइनस का है। इसी प्रकार सवाल नंबर तीसरा है, चौथा है, पांचवा है। इन पांच सवालों को मैं ट्रिक की सहायता से हल करना सिखाऊंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। जैसे कि अगर आपके पास कुछ इस प्रकार का सवाल रहेगा, यानी कि बारह बारह बारह, यानी कि कोई भी संख्या हो सकता है, अगर इस प्रकार का सवाल रहेगा तो आप इसको हल कैसे करेंगे, चलिए सीखते हैं। जैसे कि अगर संख्या बारह है तो करना यह है कि बारह का खंड ऐसा करना है जिसका अंतर एक का हो, यानी कि बारह को दो ऐसे खंडों में तोड़िए जिसका अंतर एक का हो। यानी कि आपको पता होगा कि तीन चौका बारह होता है, क्या होता है, तीन चौका बारह होता है, और चार और तीन में अंतर कितने का होता है, एक का होता है। इसी प्रकार से करना ये होता है कि बारह खंड ऐसा करना है कि गुणा करने पर बारह आ जाए और घटाने पर एक आ जाए, यानी कि अंतर एक हो। तो आपको पता होगा चार तिया बारह होता है और चार और तीन का अंतर कितना होता है, एक होता है। इस प्रकार से इन दोनों में जो संख्या बड़ा होता है यही हम लोग का आंसर होता है। इस प्रकार से इसका आंसर हो गया चार। अब दोस्तों ध्यान ये देना है कि अगर यहाँ पे माइनस रहेगा तो, जैसे कि यहाँ पे प्लस था तो क्या किए, इसका ऐसा खंड किए कि गुणा करने पर बारह आया और अंतर एक आया। लेकिन यहाँ पे माइनस रहेगा तो माइनस रहेगा तो भी ऐसा ही करना है, यानी कि तीस का ऐसा खंड करना है कि गुणा करने पर तीस आ जाए, लेकिन उन लोग का अंतर कितना होगा, एक का होना चाहिए। तो क्या होता है, पाँच छक्का तीस, यानी कि छः पच्चे तीस होता है, और छः में से पाँच घटाएंगे तो एक का अंतर हो जाएगा। अब क्या है, जब प्लस वाला था तो बड़ा वाला मान रहे थे, यानी कि तीन और चार था, दोनों में बड़ा कौन था, चार था, तो हम लोग का आंसर चार हो गया था। लेकिन जब यहाँ पे माइनस रहेगा तो माइनस वाला में छोटा वाला आंसर होता है, यानी कि जो पाँच है हम लोग का आंसर पाँच हो जाएगा। अब दोस्तों ध्यान ये दीजिएगा कि अगर यहाँ पे हम लोग के पास सात है, अब दोस्तों अगर हम लोग के पास कोई ऐसा संख्या होगा जिसका खंड करने पर उसका अंतर एक का ना हो तो क्या करेंगे। जैसे कि यहाँ पे संख्या है सात, अब सात का तो कोई ऐसा खंड नहीं होता है गुणा करने पर सात हो जाए और अंतर एक का हो, नहीं होता ना, आपको पता है कि नहीं होता है।
अब क्या करेंगे, अगर यहाँ पे प्लस है तो ध्यान ये दीजिएगा कि सात के ऊपर कौन संख्या है जिसका खंड क्या होता है, करने पर एक का अंतर होता है, यानी कि सात से ऊपर क्या होता है, सात से ऊपर आठ का खंड नहीं होता है, यानी कि उसका अंतर एक का होना चाहिए। तो आठ का नहीं होता है, नौ का नहीं होता है, दस का नहीं होता है, ग्यारह का नहीं होता है, लेकिन बारह का होता है, क्योंकि चार तिया बारह होता है। तो इस प्रकार से क्या होता है, चार तिया बारह। अब ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार से क्या हो गया, चार और तीन, इन लोग का अंतर कितना है, अंतर है एक का, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन और चार के बीच, यानी कि आपके पास विकल्प में दिया रहेगा तीन और चार के बीच, यही आप लोग का आंसर हो जाएगा, यानी कि इसी विकल्प को आपको छांटना होगा। इसी प्रकार से सवाल नंबर में अगर माइनस आएगा तो, अब दोस्तों अगर माइनस आएगा तो करना ये होगा, जैसे कि पाँच का तो कोई ऐसा खंड नहीं होता है जिसका अंतर एक का होगा, लेकिन अब सोचना यह है कि जब प्लस वाला था तो हम लोग ये देख रहे थे कि सात से ऊपर कौन संख्या है जिसका खंड क्या होता है, करने पर एक का अंतर होता है। जब माइनस वाला है तो ये देखेंगे कि माइनस से नीचे कौन संख्या होता है जिसका गुणनखंड करने पर अंतर एक का होना चाहिए। तो आप जानते होंगे कि यहाँ पे संख्या होता है पाँच के नीचे दो, क्या होता है, पाँच के नीचे दो होता है, क्योंकि दो एकम दो होगा, क्या होगा, दो एकम दो होगा, और दो और एक का अंतर एक आ जाता है, तो क्या होगा, दो और एक के बीच, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा दो और एक के बीच। इसी प्रकार से आपके सवाल के विकल्प में जहाँ पे ऐसा होगा दो और एक के बीच, इसी को आप छांट लेंगे, आपका आंसर सही हो जाएगा। अगर आपके पास सवाल कुछ इस प्रकार का रहेगा, यानी कि अगर तीन रहेगा तो, यानी कि क्या है, यहाँ पे तीन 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 है और माइनस में है, तो मैंने बताया था कि इसका खंड ऐसा करना है कि गुणा करने पर तीन आ जाए, लेकिन उन लोग का अंतर एक का होना चाहिए। तो ऐसा तो नहीं होता है कि तीन का खंड करें तो गुणा करने पर तीन और अंतर एक हो जाए, क्योंकि अगर तीन एकम तीन करेंगे तो तीन एकम तीन हो जा रहा है, लेकिन तीन और एक का अंतर दो का हो जा रहा है, यानी कि एक का नहीं हो रहा है। तो हम लोग को सोचना यह है कि एक का ही अंतर होना चाहिए। तो मैंने बताया था कि अगर प्लस रहेगा तो सोचना यह है कि उससे ऊपर वाला सोचना है, यानी कि ऊपर वाला कहने का मतलब जो संख्या है उससे ऊपर देखना है कौन संख्या का अंतर एक का होता है। लेकिन अगर माइनस रहेगा तो ये देखना है कि उससे नीचे कौन संख्या है जिसका अंतर एक का होता है। दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा कि तीन में तीन से नीचे कौन संख्या होता है, तीन से नीचे संख्या होता है दो, क्योंकि दो का गुणा क्या होता है, दो एकम दो हो जाएगा और दो और एक का अंतर कितना आएगा, एक ही आता है। इस प्रकार से इसका भी आंसर हो जाएगा दो और एक के बीच। क्या होगा, दो और एक के बीच। इस प्रकार से आपके सवाल के विकल्प में जहाँ पे इस प्रकार का विकल्प होगा दो और एक के बीच, उसी विकल्प को आप छांट लेंगे, आपका सवाल सही हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इन पांचों सवालों को बहुत ही आसानी से समझ पाए हैं। यदि समझ पाए हैं तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रहे। दोस्तों यदि आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो उसको आप कमेंट करके बता देंगे, मैं उस पे वीडियो ज़रूर बना दूंगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।